पुराने जमाने की सबसे प्रतिष्ठित बाइक्स में से एक यामाहा मोटर India की Yamaha RX100 जल्द ही एक अवतार में फिर से सड़कों पर उतर सकती है। यामाहा मोटर India के चेयरमैन ईशिन चिहाना ने बिजनेस लाइन को बताया कि वे कंपनी की लोकप्रिय बाइक RX100 को भारत में वापस लाना चाहते हैं। चूँकि Yamaha RX101 two stroke bike थी, इसलिए इसे बई एस छह इंजन में अनुसृत करना मुमकिन नहीं है। उन्होंने बताया कि कंपनी RX100 को एक नए इंजन और आधुनिक design के साथ भारत में दोबारा लॉन्च करने की योजना बना रही है। बाइक के लॉन्च के समयरेखा बारे में पूछे जाने पर चिहाना ने बताया कि नई RX100 2026 के बाद लॉन्च की जा सकती है। उन्होंने कहा कि Yamaha RX100 Bharat में एक प्रतिष्ठित बाइक है, इसलिए हम इसकी लॉन्च के लिए जल्दबाजी नहीं करेंगे। हम इसके साथ कोई भी ऐसा जोखिम नहीं उठाना चाहते हैं जिससे इसकी छवि खराब हो। आपको बता दें कि Yamaha RX100 की भारत में बाइक प्रेमियों के बीच एक अलग ही क्रेज है। यामाहा ने इस बाइक का उत्पादन 1985 से 1996 के बीच किया था और यह अपने समय की सबसे पावरफुल 100 सीसी बाइक्स में से एक थी। उत्पादन बंद होने के 26 साल बाद भी Yamaha RX100 की इतनी भारी डिमांड है कि कंपनी इसके स्पेयर पार्ट्स आज भी उपलब्ध करा रही है। यामाहा 2025 तक देश में अपनी पहली इलेक्ट्रिक स्कूटर को भी लॉन्च करने की योजना बना रही है। यामाहा मोटर India के चेयरमैन ईशिन चिहाना ने बताया कि कंपनी के इंजीनियर इस पर काम कर रहे हैं और 2025 तक उनके पास निश्चित रूप से भारत में एक इलेक्ट्रिक स्कूटर होगा। यामाहा के पास पहले से ही ताइवान और यूरोप में इलेक्ट्रिक स्कूटर की बिक्री कर रही है, इसलिए शुरुआत कंपनी में उन्हें भारत में आयात कर सकती है। उन्होंने कहा कि कंपनी अभी सभी विकल्पों पर विचार कर रही है। इसे पूरी तरह से निर्मित इकाई सीबीयू, पूरी तरह से नॉक्ड डाउन इकाई सीकेडी या स्थानीय तौर पर निर्मित इकाई के रूप में भी लॉन्च किया जा सकता है। यामाहा India ग्रेटर नोएडा और तमिलनाडु में अपने दो संयंत्रों में 90% से अधिक स्थानीयकरण के साथ भारत में अपने उत्पादों का निर्माण करती है, जहां से यह लगभग 30 देशों को निर्यात भी करती है। फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको यहां ऑटोमोबाइल की लेटेस्ट अपडेट और न्यूज़ मिलत।